Video content has been made available for information and educational purpose only. Unidirectional Trade Strategy is a copyright content of IFMC. IFMC is an ISO certified institute providing education in Indian stock market. IFMC is successfully helping common people to understand complexities of stock market in a simple way. IFMC's copyright strategy UDTS is making heads turn. IFMC is consecutively winner for the third time at Delhi City Icon Awards for excellence in the category of stock market education. Congratulations to the team and students. Good morning and welcome to the episode of Tiyari Agla Sabtaki. दोस्तों सबसे पहले आप सब लोगों को दिवाली की बहुत-बहुत शुप कामना है. और आज Saturday है, आफिस में पूजा है और हमारे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं. जो आज अब नेक्स्ट जो है तीन-चार दिन चुट्टी है, तो अब इस्टिट्यूट हमारा Thursday को खुलेगा. तो आज सभी स्टूडेंट्स ने दिवाली की सेलिबरेशन में पाटिसिपेट किया. और हमारे दो स्टूडेंट्स ने एक बहुत अच्छा पोस्टर बनाया है, तो मुझको यह लगा, कि यह आप लोगों के साथ शेयर करना बनता है. तो मैं सबसे पहले बुला रहा हूँ हमारे दोनों स्टूडेंट्स को, जिन्हों एक छोटा सा पोस्टर बनाया है, और वो हम शेयर करने हमारे साथ हमारे YouTube विवेवर्स के साथ. बुल और बियर का पोस्टर बनाया है, क्या नाम है आपका? आप कहा से हैं? अब बनारस से हूँ, पराद दिली में रहता हूँ, और आपका क्या नाम है? अच्छा, आप डेली से हो. तो आप दोनों ने यह पोस्टर बनाया है, बुल और बियर का, क्या significance है? मतलब ठीक है, एक डिवाली के लिए बुल और बियर बनाया या इसके दिमाग में आपके दिमाग में है कुछ कि क्या है। बुल और बियर के हिसाब से, मार्केट में इन दोनों का imponus अपनी जगा बिल्कुल एक बरावर है। जिस हिसाब से ट्रेंड है, उस हिसाब से हमें चलना है। में वहाँ जाना से गया हैं तो अल्टिमेटली प्रवीन का कहना है कि ट्रेंड इस यॉर फ्रेंड चाहे बुल है या बेर हैं ट्रेडर को कोई फरक नहीं पड़ता जो ताकतवर है उसके साथ रहना है और हाँ एक चीज और कहूंगा कि या तो बुल बने और या बेर बने और आप strategy के साथ experience के साथ full discipline के साथ काम करते हैं तो आप winner जरूर रहेंगे लेकिन हाँ इसके इलावा एक जानवर और है जिसको हम pig के नाम से जानते हैं उसके बारे मैं बहुत सारी बाते कर चुका हूं pig ना बनें pig बनेंगे जो ना बुल है ना बियर है तो पीटेंगे तो Thank you so much capital और इतना पैसा नहीं है कि हम bull बन पाएं या bear बन पाएं हमें केवल ये judge करना है कि कौन इसमें से ताकतवर है bull या bear और उसके पीछे हमको trade करना है अगर मैं intraday की बात करूं तो intraday trading में होता क्या है intraday trading में केवल आपको इतना judge करना है कि अगले 2-3 घंटे के अंदर stock का trend क्या होगा या nifty का trend क्या होगा अगर ये 2-3 घंटे को आप judge कर सकते हैं या आप इसको forecast कर सकते हैं तो हो गया काम तो दोस्तों आपको ये judge करना है trend के माध्यम से chart के माध्यम से और chart हमको बताते हैं कि किस तरफ का trend है और जिस तरफ का trend हो उसी side में trade हमको करना है तो दोस् आप लोगों के साथ share कर रहा हूँ अगर अच्छा trader बनना है तो दोस्तों strategy तो चाहिए discipline भी चाहिए लेकिन एक सबसे important चीज है आपकी practice हमारे यहां IFMC के जो भी हमारे institutes हैं उसके अंदर हमारा खास ध्यान रहता है अभ्यास के उपर और जो आपने strategy को सीखा है जो भी आपकी learning है उसके उपर आपकी practice बहुत जबरदस चाहिए देखिए बिना experience और बिना practice के कोई भी strategy कोई भी learning अधूरी है मैंने last time भी आपसे बात करी थी मैं यहां पर आप लोगों के साथ हर week को discuss करता हूँ हर week को forecast करने की कोशिश करता हूँ और उसमें strategy charts के इलावा मैं अपना experience डालने की कोशिश करता हूँ देखे experience एक ऐसी चीज़ है जो किसी computer को नहीं आ सका computer एक machine है machine कोई भी होगी उसके अंदर experience नाम की चीज़ नहीं हो सकती experience ऐसी चीज़ है जो या तो इनसान में होगी और या जानवर में होगी ये जितने भी computer और जितनी भी machines हैं इनके पास experience नहीं है आप मुझे खुद बताएं जितनी भी बड़ी companies हैं IT की चाहे वो Infosys हो TCS हो बाहर की Microtech हो ये जितनी भी कमपनिया हैं बड़े बड़े algo बना रही हैं बड़े बड़े artificial intelligence बना रही है तो क्या इनके पास कोई artificial intelligence ऐसा नहीं है जो stock market में बन पाए क्या ऐसा कोई computer नहीं बन पाए जिसने सब को fail कर दिया है सारी चीज़ें गड़नाएं यहां से लेके moon तक की गड़नाएं हो जाती है और पूरा astrology जो है उसको computerize कर दिया गया है rocket जा रहे है rocket moon पे लेके जा रहे है और कहां तक technology पहुँच गई है तो जब इतनी technology पहुँच गई है तो क्या वो technology ऐसी नहीं आज तक बन पाई इतनी बड़ी बड़ी कंपनिया यह बना नहीं पाई कि एक stock में trading कैसे करते हैं या profit कैसे कमाते हैं नहीं दोस्तों ऐसा कोई computer आज तक नहीं बन पाया क्योंकि reason यह की है कि कोई चाहे कितना भी बड़ा computer बन जाए चाहे कितने भी बड़ा super computer आ जाए वो आपको इस तरह का कुछ भी नहीं बनाके दे सकता कि आप stock में trade करें और उसमें profit आ जाए reason क्या है reason यह है कि आप उस computer के अंदर strategy फीड कर देंगे सब कुछ डाल देंगे लेकिन उसके पास experience नहीं होगा experience होगा केवल इनसान के अंदर तो दोस्तों मैंने last time भी बात करी थी कि strategy के साथ experience और practice बहुत जरूरी है जो चीजें जो चार्ट आपको दिखते हैं वो चार्ट आपको धोका भी देते हैं और वो जो चार्ट की language है ये चार्ट की language केवल और केवल आप अपने experience से समझ सकते हैं चार्ट बोलते हैं बजार तेन जाएगा या मंदा जाएगा चार्ट बोलते हैं लेकिन आपको वो language जब समझ में आएगी जब आप उस language को जानते हैं चलिए, charts पे चलते हैं बिना चार्ट के मज़ा नहीं आएगा आपको समझाते हुए ये मैंने डेली कैंडल चार्ट आपके सामने लगाया है ये चार्ट मैं आपको पहले भी दिखा चुका हूँ जब हमारा सबसे पहले एक सपोर्ट कटा था 17,243 का पिछले महीने वो कटा था हमारा यहाँ पर इस वाली कैंडल के उपर ये वाला सपोर्ट कटा था ये सपोर्ट था 17,243 जो लोग हमारे साथ लगातार बने हुए उनको यह याद है कि 17,243 का मन्तली सपोर्ट था और ये 26 सप्टेंबर को कटा था इस कैंडल से और उसके बाद मैंने आपको बोला था कि अब मंतली सपोर्ट कट गया है लेकिन हमको वेट करना है क्योंकि मंतली सपोर्ट होता है मंतली का मतलब हो गया कि कम से कम 24 दिन एक मंत के अंदर होते हैं और मंतली सपोर्ट एक बड़ा सपोर्ट होता है हम उसको कटा हुआ है जब मा देखें जरा एक दो तीन चार पांच छे के बाद सातवे दिन हम जो है वापिस इस लेवल के उपर निकल गए आठमा दिन हम उपर ही रहे नौवा दिन हम यहां रहे और उसके बाद हम यहां फिर से इसके नीचे आए तो हम जरा देखते इसके नीचे हम कितने दिन थे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे साथ, आठ, नो, दस दसवे दिन के बाद ग्यारवे दिन हम उपर खुले और उसके बाद बारवे दिन से वापिस हम इस लेवल के उपर चलेगे आपने देखा कि किस तरह से जो चार्ड्स हैं, वो कमजोरी दिखा रहे थे, बिलकुल जो कैंडल्स हैं वो ये दिखा रही थी कि हम एक लेवल के नीचे आ गए हैं, लेकिन हमारा एक्सपिरियंस के वल ये कह रहा था, कि नहीं दोस्तों, अभी रुको हम मंदे में नहीं गए हैं, मंदे की कनफर्मेशन जब ही आएगी, जब हम इस लेवल के नीचे कुछ दिन गुजार देंगे, तो दोस्तों ये मेरा एक्सपिरियंस था, जो मैंने आपके साथ शेयर किया और शायद ये जो सेशन होता है, जो हर वीक हम आपके साथ करते हैं, इसके अंदर कई चीजें ऐसी होती हैं, जब वो घटती हैं, तो वो मैं आपको लाइव बता पाता हूँ, और शायद ये लर्निंग के बियॉंड हैं, जब हम जो ये एपिसोड करते हैं, ये किताब से बाहर है, ये कभी भी किसी किताब के अंदर नहीं आ सकता, इस तरह के एक्जामपल, मैं आपको कभी भी किसी बुक में, जो किसी क्लास के अंदर भी मैं आपको ये एक्जामपल्स नहीं देश सकता हूँ, ये एक्जामपल मेरे को लाइव मार्केट में मिलते हैं जो मैं आपके साथ शेयर करता हूं इसलिए रिक्वेस्ट करूंगा कि जो भी हमारा एपिसोड आता है उसको स्किप करके ना देखें कई लोग देखते हैं फटा फट जाके निफ्टी के लेवल्स देखेंगे वो ना करें लर्निंग को लगने लग गया है कि जो फेड है वो बहुत जादा रेट्स को एग्रेसिवली नहीं बढ़ाएगा नवंबर में 75 से 100 बेसिस पॉइंट बढ़ना तह लग रहा था लेकिन अब जो कुछ डाटा आ रहा है उससे ये लग रहा है कि इंफलेशन स्वालन अब हो चुकी है और अब शायद 75 से 100 पॉइंट ना बढ़े 50 से 75 बेसिस पॉइंट ही बढ़ते हैं बढ़ने चाहिए नवंबर की फेड की मीटिंग में लेकिन अगर अच्छी बात ये अगर शायद अगर 50 बेसिस पॉइंट ही फेल्ड ने बढ़ाए तो मार्केट में एक अच्छी खासी चलांग आपको और लगाती हुई दिखेगी और कोई बड़ी बात नहीं है कि अब हम तयार हो चुके हैं हमारा जो 18,600 है उसको क्रॉस करने के लिए हाला कि उमीद थी कि दिवाली तक हम क्रॉस कर देंगे लेकिन अब दिवाली तक क्रॉस करना मुश्ट है क्योंकि मंडे को महरवर ट्रेडिंग है एक डेडर घंटे की ट्रेडिंग होगी उसके बाट Tuesday को एक सेशन है Wednesday को मार्केट फिर से बंद है तो finger cross करते हैं कि हम जल्दी से जल्दी 18,600 को cross करें तो दोस्तों निफ्टी हमारा Friday को बंद हुआ है 17,585 करीब करीब 430 पॉइंट उपर crude बंद हुआ है 7090 करीब 30 पॉइंट उपर और gold बंद हुआ है 50,625 करीब करीब 225 पॉइंट उपर तो gold, crude और stock market तीनों ही हरे निशान में के साथ बंद हुए है और हाँ आज के दिन इतना जरूर कहूंगा कि market अब almost तयार हो चुका है अपने high को काटने के लिए 18,600 बहुत दिनों से हमारा इंतजार है एक बार पीछे पिछले महीने तेजी बनी थी 18,000 तक हम गए थे उसके बाद वापस नीचे करीब 16,600 तक आए और उमीद तूड गई थी लेकिन हाँ इस बार लगता है कि 18,600 के लिए हम कैयार है चाए वो technical reasons हो और चाए वो fundamental reasons हो इन दोनों ही जो reasons है ये market को इस समय एक अच्छा bull run दे रहे हैं और उमीद करता हूँ कि ये दिवाली आप सब लोगों के लिए बहुत bumper profits लेके आए और 18,600 हम अगले कुछ दिनों में ही काट जाए तो दोस्तो अगर मैं last week की बात करूँ हम last week के उपर daily के उपर weekly के उपर bullish थे monthly के उपर हम अभी भी bearish थे क्योंकि हमारा जो main resistance था 17,500 कुछ उसके उपर तो market आ गया है लेकिन अभी ये month close नहीं हुआ है और अभी 3-4 दिन बागी है तो overall हम जो experience के इसाब से चल रहे थे वो हम bullish ही चल रहे हैं और हमारा weekly daily भी हमको bullish sign दे रहा है तो चलिए चलते सीधा charts पर तो दोस्तों हम आ गए है candle charts के उपर daily charts daily candle charts पर हमारा जो resistance था पिछले week का 17,511 का monthly resistance था daily resistance था 17,322 और हमारे पास एक support था 17,103 17,103 Friday को market हमारा यहाँ पर खुला ये level था open करिक 17,145 17,145 के उपर हम खुले हैं और आप देखें कि इसी दिन exactly हमारा जो support level था 17,103 वहाँ तक market गया और उसके बाद अच्छी खासी एक तेजी के साथ यहाँ पर बंद हुआ और उसके अगले दिन हमारा ये resistance जो था 17,322 ये भी खटा Tuesday को और उसके बाद Wednesday, Thursday और Friday लगातार एक अच्छी तेजी बनी और हम जो है 17,511 के उपर बंद हुए तो overall market में एक अच्छी खासी तेजी हमको देखने को मिली और अब देखना ये होगा क्या next week हम जो closing है मंतली का हम उस level के उपर close हो पाते हैं 17,511 के उपर तो एक confirmation मिलती है कि हाँ अब हम जो bullish है वो confirm bullish है अगर मैं next week data की बात करूँ तो Monday को market हमारी बंद है Wednesday को भी हमारी market बंद है और कोई बड़ा data हमारे हिंदुस्तान का release नहीं होने वाला और Monday को US में कुछ नहीं है Tuesday को consumer confidence के numbers आएंगे US में Wednesday को new home sales के number आएंगे Thursday को GDP के number आएंगे और Friday को एक अच्छा बड़ा data है जिसको हम बोलते है personal consumption तो यहां मेरा खास ध्यान रहेगा personal consumption के उपर और overall अगर यह data ठीक ठाक आते हैं तो technically भी market जो है वो बुलिश है और overall जो इस समय news के और data को अगर हम compile करें तो हमारा view positive ही बनता है नमस्कार मेरा नाम बुद्ध प्रकाश है और पिछले 5 सालों से मैं stock market में trade कर रहा हूँ और market से मुझे निराशा ही हाथ लगी फिर एक दिन मैंने IFMC की UDTA strategy का YouTube पर वीडियो देखा और मैंने इस course को 3600 रुपे में online किया तो आज मेरा trade करने का अंदाज ही बदल गया Thank you IFMC मुझे trade करना सिखाया और मेरा confidence रीगेन करवाया Call 9870-510-5111 और visit www.ifmcinstitute.com तो टेकनिकल व्यू के लिए अब हम आगे हैं अपने UNITIES मॉनिटर पर निफ्टी सेंटिमीटर हमको yellow zone में दिखा रहा है अभी भी लेकिन हलका सा tilt है bearish की तरफ और क्यों tilt है bearish की तरफ क्योंकि अभी भी हम monthly जो हमारा resistance है उसके उपर हमारी candle close नहीं हुई है लेकिन हमारा experience हमको यह कहता है कि market अब bull run में आ चुकी है तो निफ्टी के level नोट करेंगे जल्दी से निफ्टी daily के उपर upward है support है 17,423 week के उपर निफ्टी upward है जिसका support है 17,145 और month के उपर निफ्टी downward है जिसका resistance है 17,485 bank nifty के नोट करेंगे bank nifty daily के उपर upward है support है 40,370.75 week के उपर bank nifty upward है support है 39,295.60 month के उपर bank nifty upward है जिसका support है 37,594.15 तो bank nifty तीनों ही interval के उपर bullish है तो चलिए चलते हैं सीधा charts पर और conclude करते है next week को तो दोस्तों हम आगे हैं अपने candle charts के उपर support मैंने mark कर दी है 17,145 यह हमारा सबसे base का support है उसके उपर support है 17,423 और हमारा एक resistance है 17,485 तो यह एक resistance दो support हम बंद हुए हैं यहाँ पर यह जो point है यह point है 17,575 17,575 पर हम बंद हुए हैं और हम इस समय अपने weekly, daily और monthly तीनों resistance और supports के उपर हैं तो market एक अच्छे zone में और इस समय जो market के अंदर एक demand बनी हुई है वो clear indicate कर रही है कि market एक bull run में फिर से आ चुका है अब बात आती है कि intraday traders क्या करें intraday traders किसी हाल में एक तो कोशिच करना है कि selling का trade नहीं बनाना है अगर market यहां से भागी और आपने कहीं selling कर रखी हो तो trap हो सकते हैं buy करना है buy जो है वो आपका बनेगा 17,480 के उपर अगर market रहता है तो आपको जो आपकी baskets बनानी है वो bullish baskets बनानी है और आपका जो support रहेगा वो आप रख सकते हैं 17,423 क्योंकि बहुत ज़्यादा difference नहीं है 17,485 और 423 में तो हम 17,423 को हमारे जो short positional traders है और जो positional traders है उनके लिए हम एक support बना सकते हैं और finally जो long positional trade करते हैं जो 15 दिन 10 दिन के लिए जो trade कर रहे हैं उनके लिए जो मेरा support है वो रहेगा 17,145 17,145 के नीचे किसी किसम की कोई buying accepted नहीं है तो overall market bull run में है bullish है bull basket बना के काम करें selling avoid करें blank selling बिलकुल ना करें आज के लिए इतना ही thank you so much दिवाली आप लोगों की बहुत बढ़िया हो और खूब खूशियां मनाएं और खूब next year जो है वो आपका अच्छा हो और खूब सारा profit आपको है thank you so much stock trading के दोरान मुझे क्या खरीदना चाहिए और मुझे क्या बेचना चाहिए मुझे कब खरीदना चाहिए और मुझे कब बेचना चाहिए ये सवाल आपको परशान करते हैं तो चलिए simplify करते हैं stock trading को और निकालना सीखते हैं वो accurate points जहां हमें stock को buy या sell करना है मेरे यानि मनीश तनेजा के साथ IFMC की UDTS strategies से UDTS यानि Unidirectional Trade Strategies जो है हर stock trader की पहली पसंद जो बनाती है stock trading को simple, accurate और stress free UDTS strategies सभी intervals पे काम करती है चाहिए वो intraday हो, positional हो या long positional हो मेरे 26 सालों के experience और expertise का निचोड है UDTS IFMC की लोग प्रियता का राज है उसकी copyright strategies and IFMC is unchallenged leader in stock market education IFMC is now a school of 10 million learners awarded twice by Delhi City Icon Awards So let's begin UDTS online course by IFMC